Hello friends, welcome to my channel. Friends, pregnancy के दौरान पूरे 9 महीने गर्भवती महिलाओं को काफ़ी सारी चुनौती का भी सामना करना पड़ता है। गर्भावस्था के दौरान महिलाएं कई तरह के शारीरिक और मानसिक बदलावों से गुजरती है। शुरुआती दिनों में उन्हें जी मिचलाना, थकावट, हार्ट बर्न, कब्ज जैसी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। वहीं इन सभी परेशानियों के बीच प्रेगनेंसी में एक और समस्या जिसका सामना कई गर्भवती महिलाओं को करना पड़ता है वो है प्राइवेट पार्ट में खुजली होना। ऐसा होने पर समस्या और भी अधिक बढ़ जाती है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि प्रेगनेंसी के दौरान प्राइवेट पार्ट में खुजली क्यों होती है, क्या यह समस्या हर गर्भवती महिलाओं को होती है, साथ ही जानेंगे कि इससे राहत पाने के लिए क्या कर सकते हैं और क्या इससे जेंडर प्रेडिक्शन किया जा सकता है, क्या इससे पता लगाया जा सकता है कि गर्भ में पलने वाला शिशु एक लड़का है या फिर एक लड़की है। जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जानेंगे कि प्रेगनेंसी के दौरान प्राइवेट पार्ट में खुजली क्यों होती है। तो इसका कारण है वजाइनल डिस्चार्ज का बढ़ जाना। प्रेगनेंसी के दौरान कई बार वजाइनल डिस्चार्ज बढ़ जाता है, जिससे कि वहाँ की स्किन में जलन हो सकती है। समस्या ज़्यादा बढ़ने पर यह इन्फेक्शन का रूप भी ले सकती है, इसलिए ज़रूरी है कि आप समय रहते इसे लेकर डॉक्टर से बात ज़रूर करें। दूसरा कारण होता है यीस्ट इन्फेक्शन। लगभग हर 4 में से 3 महिलाओं को कभी ना कभी यीस्ट इन्फेक्शन होता ही है। वहीं प्रेगनेंसी में ये संक्रमण होना आम बात है। एक्सपर्ट के मुताबिक गर्भावस्था के दौरान प्राइवेट पार्ट में एस्ट्रोजन और ग्लाइकोजन की मात्रा बढ़ जाती है, इसी के चलते यीस्ट इन्फेक्शन का खतरा भी बढ़ जाता है। फंगल इन्फेक्शन। प्रेगनेंसी के दौरान प्राइवेट पार्ट में खुजली होने का फंगल इन्फेक्शन सबसे कॉमन कारण है। इससे पीड़ित महिला को प्राइवेट पार्ट में ड्राई होना या हद से ज़्यादा गीले पदार्थ का निकलना और बदबू आना जैसे दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। अगर किसी महिला को इस तरह की परेशानी होती है तो ऐसे में तुरंत ही डॉक्टर से संपर्क करें। गर्भवती महिलाओं का ये भी सवाल होता है कि क्या ये समस्या सभी गर्भवती महिलाओं को होती है? तो अधिकतर गर्भवती महिलाओं को इस तरह की परेशानी का सामना करना पड़ता है। कुछ महिलाएं ऐसी हैं जो इस परेशानी से दूर भी रहती हैं। तो इससे बचाव कैसे करें, चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। तो गर्भावस्था के दौरान प्राइवेट पार्ट में जलन और खुजली की समस्या से बचने के लिए आप इसे ड्राई और क्लीन रखें। आर्टिफिशियल और हाई पीएच वाले प्रोडक्ट का इस्तेमाल करने से बचें। प्रेगनेंसी में ढीली सूती कपड़े या फिर अंडरवियर पहने और टाइट कपड़े पहनने से बचें। यूरिन पास करने के बाद अपने प्राइवेट पार्ट को अच्छे से साफ करें। पब्लिक टॉयलेट में जाने से बचें, इससे यूटीआई का खतरा बढ़ जाता है। पसीने और डिस्चार्ज से बचने के लिए दिन में 2 से 3 बार अंडरवियर बदलें। खुजली को कम करने के लिए आप उस हिस्से में ठंडी सिकाई भी कर सकती हैं। इन सारे उपायों को करके आप प्राइवेट पार्ट में होने वाले खुजली और जलन से राहत पा सकती हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब जान लेते हैं कि क्या इसे जेंडर प्रेडिक्शन किया जा सकता है। क्या कहना है पुराने ज़माने की बुजुर्ग महिलाओं का, वो कैसे बताती थी कि वाइट डिस्चार्ज को लेकर के कि गर्भ में लड़का है या लड़की है।
तो फ्रेंड्स, ऐसा माना जाता है कि प्रेगनेंसी के दौरान अगर गर्भवती महिला को बहुत ज़्यादा वाइट डिस्चार्ज की समस्या हो रही है, प्राइवेट पार्ट में जलन खुजली की समस्या होती है, तो ऐसे में उनके गर्भ में लड़का पड़ रहा होता है। लेकिन फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया है कि ऐसा गर्भवती महिलाओं में क्यों होता है। तो फ्रेंड्स, इसे आप 100% श्योर नहीं मान सकते हैं कि इससे लड़का होगा या लड़की होगी। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।